सभी anganwadi बहनों को मेरा नमस्कार। स्वागत है आप सभी का आज के इस नए वीडियो में। तो जैसा कि आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे 15.2 अपडेट के बारे में। बहुत सारी anganwadi बहनें जो है 15.2 अपडेट के बारे में जान गई होंगी, लेकिन कुछ कुछ बातें ऐसी है जो सभी anganwadi बहनें नहीं जानती हैं, वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। जैसा कि जो चार अपडेट आया है, चारों महत्वपूर्ण अपडेट को समझेंगे कि क्या-क्या अपडेट आया है और इसमें कुछ कमियां भी है, उसके बारे में भी हम लोग जानेंगे। तो वीडियो को आप लोग लास्ट तक जरूर देख लीजिएगा। चलिए यहाँ पे हम आपको पहला अपडेट जो बता देते हैं कि पहला अपडेट जो आया था वो यहाँ पे बेनिफिशरी वाली कैटेगरीज में आया था कि जितने भी बेनिफिशरीज हैं इन सभी का प्रोफाइल कार्ड बनाया गया है। किसी का भी आप यहाँ पे प्रोफाइल कार्ड चेक कर सकते हैं। जैसे कि हमने यहाँ पे जीरो से छः मंथ वाले बच्चों की कैटेगरी ओपन की है। ओपन करने के बाद आप किसी भी बच्चे के नाम के ऊपर क्लिक करेंगे या किसी भी लाभार्थी के नाम के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे एक प्रोफाइल कार्ड की तरह दिखाया जाएगा कि इसमें क्या-क्या आपने ऐड किया है। और यहाँ पे आप देख पाएंगे कि जो यहाँ पे पेंसिल का निशान दिया गया है, यहीं से आप उसका प्रोफाइल अपडेट भी कर सकते हैं। नीचे में यहाँ पे इस बच्चे का जो ग्रोथ मॉनिटरिंग का जो चार्ट है वो यहाँ पे दिया गया है, यहाँ पे आप लोग इसको देख पाएंगे। चलिए अब हम आपको दूसरी अपडेट के बारे में दिखाते हैं। जैसे कि जो दूसरा अपडेट है प्रेग्नेंट वुमेन वाला, तो इसमें आप लोग जब न्यू रजिस्ट्रेशन करेंगे तो यहाँ पे आपका जो न्यू रजिस्ट्रेशन है इसमें थोड़ा सा आपको यहाँ पे चेंजिंग देखने को मिलेगा। जैसे कि यहाँ पे आप सभी डिटेल्स भरने के बाद ये वाला जो कैटेगरी है, जैसे कि यहाँ पे आप इसको सेलेक्ट करते हैं कि ये गर्भवती महिला कितने महीनों की गर्भवती है, तो आप लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कोई भी ऑप्शन नहीं दिखाएगा। जो एक दो तीन चार करके जो सीरियल नंबर नौ मंथ का दिया रहता है वो यहाँ पे नहीं दिखाएगा। तो आपको यहाँ पे डरना नहीं है, यहाँ से बैक करना है और जैसा आप लोग रजिस्ट्रेशन करते हैं वैसे ही आप लोग कीजिएगा। यहाँ पे जो भी आप लोग सेलेक्ट करते हैं वो आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। और यहाँ पे जैसे ही आप लोग इस गर्भवती महिला का एलएमपी डेट डालेंगी, यहाँ पे उस गर्भवती महिला का मंथ ऑटोमेटिक सेलेक्ट होके आ जाएगा। सेम प्रोसेस है, जैसे आप लोग रजिस्ट्रेशन करते हैं वैसे ही कीजिएगा। और चलिए हम आपको दिखाते हैं, जैसे कि यहाँ पे जो नाइन मंथ, सिक्स मंथ और फाइव मंथ का जो यहाँ पे ऑप्शन दिखा रहा है, जो अपडेट आया था कि सिक्स मंथ के ऊपर ही जो गर्भवती महिला है उनका यहाँ पे आप लोग जो डिलीवरी डेट है वो डाल पाएंगे। जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे इस गर्भवती महिला का जो प्रेगनेंसी मंथ है वो नाइन मंथ हो चुका है। और यहाँ पे हम क्लिक करते हैं थ्री डॉट पे। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद माइग्रेट टू लैक्टेटिंग मदर वाले पे क्लिक करते हैं तो देख सकते हैं कि यहाँ पे वो ऑप्शन ही नहीं आ रहा है जिसमें कि हम इस गर्भवती महिला का जो डिलीवरी डेट है उसको डाल के यहाँ से इसको माइग्रेट कर सकें। तो अभी जो फ़िलहाल ये अपडेट आया है इसमें थोड़ी सी कमी है। इस अपडेट में और उसके बाद यहाँ पे एक और जो गर्भवती महिला है जिसका यहाँ पे सेवन मंथ हो चुका है, तो इसके भी थ्री डॉट पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे माइग्रेट टू लैक्टेटिंग मदर वाले पे क्लिक करते हैं। तो देखिए इस लाभार्थी का भी इसी प्रकार से दिखा रहा है, जैसा कि नाइन मंथ, सिक्स मंथ या किसी का भी जो प्रेगनेंसी डेट है वो सभी में इसी प्रकार के ऑप्शन दिख रहे हैं। तो इस प्रकार की जो अभी प्रॉब्लम है थोड़ी सी है, लेकिन ये ठीक होगी तो हम इसके बारे में भी आपको बताएंगे। और जो तीसरा अपडेट आया है वो तीसरा अपडेट ये था कि अगर आप लोग अपने मोबाइल में डेट और टाइम को चेंज कर देते हैं तो आपका जो poshan tracker ऐप है वो लॉगिन नहीं हो पाएगा और आप वहां पे काम नहीं कर पाएंगे। और चौथा जो अपडेट था वो माइनर बग फिक्स के बारे में था। तो इस प्रकार से आप लोगों के poshan tracker ऐप में ये चार अपडेट आए हैं। चारों अपडेट के बारे में आप लोगों को ये जानकारी कैसी लगी? अगर आप लोगों को ये जानकारी अच्छी लगी हो तो आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो बस आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।